विश्राम के दिन भलाई करना उचित है या बुराई, जान बचाना या मार डालना। संत मार्कुस का सुसमाचार अध्याय तीन पद संख्या चार। आज का शुभ संदेश, प्रभु मेरी चट्टान है धन्य है। प्रभु मेरी चट्टान धन्य है। क्रिस्त में मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, आज हम सन्त अन्तोनी मठाध्यक्ष उनका स्मृति दिवस मनाते हैं। किस प्रकार सन्त अन्तोनी ने अपना जीवन को छोड़कर, अपना सांसारिक जीवन को त्याग कर मठ में अपने जीवन प्रभु को कुर्बान करते हुए जीते हैं। सब कुछ अपना जायदाद हो गया, अपना परिवार हो गया, संपत्ति धन दौलत सब त्याग देते हैं और वो अकेले चल पड़ते हैं और प्रभु का जीवन को मनन चिंतन करते हुए उनके जीवन के द्वारा लोगों को प्रभु के पास बुलाते हैं और एक महान मठाध्यक्ष बनते हैं। आज हम उनसे सीखना है किस प्रकार मेरा धन दौलत नहीं, लेकिन जो मेरा कमियां है, आध्यात्मिक जीवन की कमियां हैं, उसको त्याग कर प्रभु को अनुसरण किस प्रकार हम कर सकते हैं। इसलिए हम पढ़ते हैं आज का पहले पाठ में, दाऊद अपने किशोर अवस्था में ही अकेले ही युद्ध करने जाते हैं और युद्ध जीत भी जाते हैं। क्यों? वो अकेले नहीं थे वहां पे, प्रभु उनके साथ थे। उन्होंने विश्वास किया कि प्रभु मुझे त्यागेगा नहीं। सन्त अन्तोनी ने विश्वास किया, यदि हम प्रभु के लिए कुछ करने के लिए आगे बढ़ेंगे, मुझे प्रभु नहीं त्यागेगा, बल्कि वो मेरा सहारा बनेगा। वो गाना गाते हम, सहारा मुझको चाहिए। जी हाँ मेरे प्यारे विश्वासियों, यदि हम विश्वास के साथ कुछ भी काम करना आगे बढ़ेंगे, हिम्मत ना हारना चाहिए। प्रभु यीशु का जीवन को देखेगा, वो अच्छाई और सच्चाई करते हुए आगे बढ़ते हैं। आज का सुसमाचार में हम देखते हैं, वो प्रश्न करते हैं फारिसियों को, शास्त्रियों को, विश्राम का दिन भलाई करना उचित या बुराई, किसी का जान बचाना चाहे या किसी को मार डालना। उनके पास कोई उत्तर नहीं था, क्योंकि प्रभु संसार में आए थे दूसरों को मुक्ति देने के लिए, दूसरों को जान बचाने के लिए, दूसरों का उद्धार करने के लिए। लेकिन फारिसी लोग वो नहीं चाहते थे, उनको रोकना चाहते थे। प्यारे विश्वासियों, हमारे जीवन में ऐसे बहुत सारे तकलीफें आएंगे, बड़े-बड़े पत्थर सामने रहेंगे, कांटे होंगे, उसके बावजूद भी क्या हम प्रभु का पदचिन्हों पर चलते हुए आगे बढ़ने के लिए कोशिश करते हैं? क्यों ना हम विशेष करके अपने आप को प्रभु के हाथों में सौंपते हुए यही प्रार्थना करें, प्रभु जैसे आपने दाऊद को विश्वास दिया था, सन्त अन्तोनी मठाध्यक्ष को विश्वास दिया था, वो विश्वास हमारे जीवन में एक बार दीजिए। आमीन।